हेलो गईस कैसे हैं आप लोग स्वागा थे आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गईस की फास्टेक स्मार्ट वाच में आप लोग वाथसप नोटिविकेशन को कैसे ओन कर सकते हो अगर आपके पास एक Fast Tech Smart Watch है जैसी कि मेरे पास देख सकते गाइस एक Fast Tech Limitless FS1 Model का Smart Watch है अगर आपके पास भी Same Model का है या अगर आपके पास दूसरे Model का भी होगा गाइस तो आप लोग जो इसी वीडियो को देखके आप लोग WhatsApp Notification को On कर सकते हो क्योंकि सारे Fast Tech के Smart Watch होते हैं सबके Settings Same ही होते हैं तो कैसे WhatsApp Notification को On करेंगे आज के वीडियो में मैं ही बताओंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास तक देखिए और अगर वीडियो पसाना है वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी Subscribe जरूर से कर लिजिए तो आप लोग मेरे चैनल में जाके देख सकते हो और इसको जो है फॉन के साथ कनेक कर सकते हो तो फॉन के साथ कनेक करने के बाद आपको जो अपने फॉन को ले लेना है तो देख सकते हैं यह रहा मेरा फॉन तो इसमें जो आपको फास्टेक का जो यह एब होता है इसको आपको और अपने watch को जो है इसके साथ जो अच्छी तरीके से connect कर ले हैं Bluetooth वगरा सब को यहापर से connect कर लीजी अच्छे से connect करने के बाद यहापर जो आपको एक setting का option मिलेगा settings पर click करना है click करने के बाद यहापर notification का option मिलेगा तो आपको इस all apps के option पर click कर देना तो आपको क्या करना है इस whatsapp के option को on करना है और save changes का option है save changes पर click करेंगे और यहापर देख सक्सेसफुली जो यह setting change हो जुके अभी आपके phone में जो whatsapp का message आएगा वह आपके smart watch में भी आने लग जाएगा तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने fast tech smart watch में आप लोग whatsapp notification को on कर सकते हो कैसा लगा इस आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसान आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजे मिलते हैं कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई